आप लोगों का फिर से एक नई वीडियो में स्वागत है। आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है, क्योंकि आज की वीडियो में फुल एनिमेशन वाला जो cartoon video है कैसे आप बना पाओगे, तो भैया आज इस वीडियो में हर एक कुछ मतलब आपको सिखाने वाला हूँ। तो वीडियो को लास्ट तक देखना। अगर चैनल पर पहली बार आए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक कर लेना। वीडियो को लाइक तब करना जब आप वीडियो को लास्ट तक देखना, और अगर वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक जरूर कर लेना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना और बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लिया करो, इससे हमको डालेंगे उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाएगा। तो वीडियो को बिना स्किप के वीडियो को लास्ट तक देखना। अगर कोई इंपॉर्टेंट सेटिंग मिस हो जाती है तो आप अच्छे से सीख नहीं पाओगे, फिर आप comment करोगे। तो भैया वीडियो को बिना स्किप के वीडियो को लास्ट तक देखते रहना। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
सो गाइज़ अब आपको क्या करना पड़ेगा कि आपने जो भैया जो फ़ोटोज़ हैं और पीएनजी हैं और जो सारी वीडियोज़ हैं वो यहाँ से इंक्लूड करना पड़ेगा। और करने के बाद आपको अच्छी एक एडिटिंग करनी पड़ेगी, तब जाके आपकी वीडियोस बन पाएगी और आप यूट्यूब पे डालकर अच्छा पैसा कमा पाओगे। तो सिंपली से अब आपको क्या करना पड़ेगा, काइन मास्टर ऐप को ओपन करना पड़ेगा। ऐप को ओपन करने के बाद सिंपली से मीडिया के सेक्शन में जाना है और इमेज एसेट के ऑप्शन पे जाने के बाद यहाँ से ग्रीन कलर आपको ले लेना है। ग्रीन कलर लेने के बाद सिंपली से बैक आना है और लेयर के सेक्शन में जाने के बाद आपको मीडिया के सेक्शन पे चले जाना है और मीडिया के सेक्शन में जाने के बाद यहाँ से एक आपको कॉफ़ी मतलब जो आइसक्रीम वाला ठेला है इसको ले लेना है और यहाँ से क्रॉपिंग के ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ से इसको क्रॉप कर लेना है। इस प्रकार से क्रॉपिंग करने के बाद सिंपली से अब आपको क्या करना पड़ेगा, आपको जाना होगा बैक और बैक जाने के बाद फिर से आपको मीडिया के सेक्शन में जाना है और जाने के बाद यहाँ से पहिए को ले लेना है। पहिए को लेने के बाद सिंपली से पहिए को छोटा कर लेना होगा। सबसे पहले आइसक्रीम के ठेले को बड़ा करना पड़ेगा इस प्रकार से। बड़ा करने के बाद आपको क्या करना पड़ेगा, पहिए को भी सही से लगाना पड़ेगा। तो ज़्यादा मतलब साइज़ इसकी हो गई तो इसको थोड़ा हल्की से साइज़ को कम कर लेते हैं। अब पहिए को यहाँ पर लगा देते हैं इस प्रकार से। साइज़ को कम करने के बाद पहिए को लगा देते हैं। लगाने के बाद सिंपली से आपको डुप्लीकेट कर देना है और डुप्लीकेट करने के बाद यहाँ से पहिया आपका आ चुका है, दो पहिए हो जाएंगे। और दो पहिए होने के बाद सिंपली से आपको बैक में भी पहिया लगाना होगा। तो उसके लिए आपको पहिए पर फिर से क्लिक करना पड़ेगा और आपको फिर से डुप्लीकेट करना पड़ेगा। डुप्लीकेट करने के बाद आपको एक पहिए को इस प्रकार से रखना होगा और रखने के बाद आपको फिर से थ्री डॉट के लाइन पर क्लिक करना होगा और क्लिक करने के बाद आपको सेंड टू बैक करना पड़ेगा। तो ये बैक में चला जाएगा। तो सिंपली से बैक में जाने के बाद थोड़ा पहिया पीछे होना चाहिए इस प्रकार से। तो ये अब लग रहा है कि पीछे भी पहिया लगा हुआ है। तो सिंपली से इस वाले पहिए पर आपको क्लिक करना होगा, सॉरी नीचे वाले पहिए पे आपको क्लिक करना पड़ेगा और पहिए पर क्लिक करने के बाद आपको फिर से एक डुप्लीकेट बना लेना होगा। डुप्लीकेट बनाने के बाद आपको इस प्रकार से इसको भी बैक कर देना होगा। तो सेंड टू बैक कर देना होगा और बैक करने के बाद इसको भी सही से एडजस्ट कर देना होगा। तो एडजस्ट करने के बाद आपके जो पहिए थे वो बनके तैयार हो चुके हैं।
और तैयार होने के बाद अब आपको इनको क्या करना पड़ेगा, इस पर क्लिक करना पड़ेगा और क्लिक करने के बाद आपको इनको घुमाने के लिए सिंपली से क्या करना पड़ेगा, ओवरऑल एनिमेशन पे जाना होगा और जाने के बाद सिंपली नीचे आना होगा और काउंटर क्लॉकवाइज इनको घुमाना होगा। फिर दूसरे पहिए पे आपको क्लिक करना पड़ेगा। क्लिक करने के बाद ओवरऑल एनिमेशन पे जाना होगा और नीचे आना होगा। नीचे आने के बाद आपको काउंटर क्लॉकवाइज पहिए को घुमाना होगा। फिर आपको नीचे आना होगा, सॉरी यहाँ पे पहिया कम हो गए, ये वाले पहिए पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद ओवरऑल एनिमेशन पे क्लिक करना होगा और क्लिक करने के बाद काउंटर क्लॉकवाइज घुमा देने से ये पहिया भी चलना स्टार्ट हो जाएगा। फिर आपको दूसरे पहिए पे क्लिक करना होगा और क्लिक करने के बाद ओवरऑल एनिमेशन पर क्लिक करने के बाद सिंपली से आपको पहिए को चला देना होगा। तो आपके सारे पहिए चलना स्टार्ट हो चुके हैं और आपकी ये वीडियो बन के तैयार हो चुकी है, यानी कि आपका ठेला बन के तैयार हो चुका है ग्रीन वाला। और ये बैकग्राउंड इसके कलर को भी आप चेंज कर सकते हो ईजिली से इस प्रकार से। तो आपका पहिए जो ठेला था वो बन के तैयार हो चुका है और अब आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर एडिटिंग करना पड़ेगा। तो सिंपली से पहिए को ले लिया है और ये हमारा ठेला बन के तैयार हो चुका है। अब आगे चलते हैं एडिटिंग की ओर। गाइस अब आपको क्या करना पड़ेगा, सिंपली से यहाँ पे आपको भैया बैकग्राउंड लेना पड़ेगा। तो मीडिया के सेक्शन में जाने के बाद आपको डाउनलोड्स के सेक्शन में जाना है और जाने के बाद सिंपली से यहाँ पे आपको दो आपको लेनी है बैकग्राउंड्स। तो एक बैकग्राउंड हमने ले लिया है और दूसरी बैकग्राउंड कौन सी है, ये वाली बैकग्राउंड हमने ले लिया है। बैकग्राउंड को लेने के बाद अब क्या करना है, आपको ठेले जो ठेला है उसको आपको यहाँ पर लेना पड़ेगा। तो आपको सिंपली से इस पर क्लिक करना पड़ेगा और क्लिक करने के बाद मीडिया के सेक्शन में जाना है और काइन मास्टर पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको उस जो वीडियो अभी आपने बनाई उस वीडियो को यहाँ से ले लेना होगा। वीडियो को लेने के बाद सिंपली से इस पर क्लिक करना होगा और क्लिक करने के बाद आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर क्रोमा की का ऑप्शन आता है, इस पर क्लिक करने के बाद इसको इनेबल कर देना होगा। इनेबल करने के बाद ये आपका ठेला बन के तैयार हो चुका है आइसक्रीम वाला। और क्या करना है, ये पहले से यहाँ पे है, इसको रुको हटा सकते हैं यहाँ पर क्लिक करने के बाद। दो हमने ले लिए तो सिंपली से एक को हटा दिए और ये दूसरा वाला हम यहाँ से ले सकते हैं इस प्रकार से। तो ये हमारा बन के तैयार हो चुका है। अब आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर ईजिली से रखना होगा इस प्रकार से। और रखने के बाद आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर एक करेक्टर को लेना पड़ेगा। तो सिंपली से फिर से आपको लेयर के सेक्शन में जाना है और जाने के बाद मीडिया के सेक्शन में चले जाना है। और मीडिया के सेक्शन में जाने के बाद सिंपली से आपने जो भैया करेक्टर वाली वीडियो बनाई है वो करेक्टर यहाँ से आपको ले लेना है। तो ये वाला करेक्टर हम यहाँ से ले रहे हैं और लेने के बाद आपको जितनी लंबी आपकी वीडियो हो उसके बराबर आपको करना है। तो इस पर क्लिक करने के बाद कैंची के ऑप्शन पर क्लिक करना है और ट्रिम को राइट कर देना है। राइट करने के बाद आपको इसको क्रॉप भी करना पड़ेगा क्योंकि ऐसे अच्छा नहीं लग रहा है भाई। तो इसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ क्रॉपिंग के सेक्शन में जाना होगा और जाने के बाद इसको अच्छे से क्रॉप करना पड़ेगा, ऊपर नीचे और मतलब दाएँ बाएँ चारों तरफ से आपको करना ही पड़ेगा। आपको ब्लैक स्क्रीन भी दिख रही थी इसीलिए आपको इस प्रकार से क्रॉप करना ही पड़ेगा। तो क्रॉप करने के बाद अब आपको क्या करना पड़ेगा, नीचे आना पड़ेगा और नीचे आने के बाद क्रोमा की के ऑप्शन को इनेबल करना पड़ेगा। इनेबल करने के बाद आपको बेक आना पड़ेगा। बेक आने के बाद आपको थोड़ा इसकी साइज़ को कम करना पड़ेगा कार्टून की। तो इसकी साइज़ को हम कम कर रहे हैं, आप भी इस प्रकार से कम कर सकते हो। और इसको इस प्रकार से ठेले इस प्रकार से कर देना और करने के बाद आपको क्या करना पड़ेगा, इस थ्री डॉट के लाइन पर क्लिक करना है, सेंड टू बैक कर देना है। बैक करने के बाद आपका जो ठेला वाला था वो इस प्रकार से पकड़ कर खड़ा हो चुका है। अब आपको क्या करना पड़ेगा, सिंपली से वीडियोस के ऑप्शन मतलब ठेले वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और प्लस के आइकन पर क्लिक कर देना है। तो वीडियोस को आगे चलाना है और चलाने के बाद आपको प्लस के आइकन पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर ठेले को आगे बढ़ाना होगा इस प्रकार से। सो गाइज़ आपका जो ठेला था वो जा चुका है वहाँ पर, बट अभी जो इनका जो करेक्टर था वो नहीं जा चुका है। तो इस पर क्लिक करना है, फिर से आपको चाबी अप्लाई करनी है और चाबी अप्लाई करने के बाद इस प्रकार से आपको लास्ट में ले जाना है। लास्ट में ले जाने के बाद आपको भी इस प्रकार से, सॉरी, आपको बैक आना है सबसे पहले तो इस पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको माइनस कर देना है। माइनस करने के बाद अब आपको प्लस के आई मतलब जो प्लस पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको क्या करना पड़ेगा, सिंपली से इसको इस प्रकार से चलाना होगा और चलाते हुए धीरे धीरे आपको लास्ट तक ले जाना होगा इस प्रकार से। तो इसको हमने लास्ट में कर दिया है ठेले के पास एकदम से इस प्रकार से। तो जो आपकी की थी वो अप्लाई हो चुकी है। अब एक बार चला कर देख लेते हैं कि किस प्रकार से हमारी की है इस। तो ये ठेला वाला इस प्रकार से चला जाता है वहाँ तक और जाने के बाद सिंपली से अब जो हमारा था वो दूसरी जो दूसरा बैकग्राउंड है वो आ चुका है। यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, सिंपली से बैक आना है और बैक आने के बाद अब आपको क्या करना पड़ेगा, फिर से यहाँ पर ठेला को लेना होगा। मीडिया के सेक्शन में जाने के बाद यहाँ पर फिर से हम ठेले को ले लेते हैं। तो हमारा ठेला था काइन मास्टर में, तो यहाँ से सिंपली से ले ले लेते हैं और लेने के बाद सिंपली से अब आपको क्या करना पड़ेगा, मीडिया के सेक्शन में जाने के बाद सिंपली से इस वीडियो पर क्लिक करना होगा और क्लिक करने के बाद आपको नीचे आना होगा और नीचे आने के बाद क्रोमा की के ऑप्शन पर क्लिक करके इसको इनेबल कर देना होगा। इनेबल करने के बाद आपका ठेला बनके तैयार हो चुका है और तैयार होने के बाद सिंपली से इसकी साइज़ को कम कर देना और साइज़ को कम करने के बाद सिंपली से आपको इस प्रकार लगा देना है। लगाने के बाद आपको फिर से लेयर के ऑप्शन पे जाना है और मीडिया के सेक्शन पे जाने के बाद आपने जो वीडियोस को बनाया है, रिकॉर्ड किया है, वो वीडियो यहाँ से ले लेनी है। ले लेने के बाद यहाँ पर क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद उस वीडियोस को हमने ले लिया है। लेने के बाद आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ इस पर क्लिक करने के बाद इसको अच्छे से क्रॉप करना पड़ेगा इस प्रकार से। तो इसको हम सही से क्रॉप कर रहे हैं, आप भी इस प्रकार से कर सकते हैं। तो सिंपली से क्रॉप करने के बाद अब आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर जितनी लंबी आपकी वीडियो है उतनी लंबी ही आपको करना है। तो सिंपली से बैक आना है और बैक आने के बाद वीडियो पर क्लिक करना है, कैंची के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद ट्रिम राइट कर देना है। राइट करने के बाद आपको क्या करना पड़ेगा, नीचे आना पड़ेगा और नीचे आने के बाद क्रोमा की के ऑप्शन को इनेबल कर देना होगा इस प्रकार से। इनेबल करने के बाद अब आपको क्या करना पड़ेगा, इनेबल करने के बाद भाई आपको क्या करना पड़ेगा, ये सही से हो चुके हैं और होने के बाद आपको इनके साइज़ को कम करना पड़ेगा थोड़ा इस प्रकार से। साइज़ को कम करने के बाद सिंपली से आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर आपको थ्री डॉट के लाइन पर क्लिक करना होगा, सेंड टू बैक कर देना होगा। तो सेंड टू बैक करने के बाद ये भैया बैक चले जाएंगे। तो ईजिली से ये ठेला जो तो आपका छोटा लग रहा है तो इस ठेले को आपको बड़ा करना पड़ेगा इस प्रकार से। ये इस प्रकार से आपको ठेले को बड़ा करना पड़ेगा।
तो ठेले को बड़ा करने के बाद अब आपको देख यहाँ पर सही से दिख रहा है हर चीज़। तो सिंपली से आपका ठेला बड़ा हो चुका है और ये ठेला भी यहाँ पर सही से हो चुका है। तो यहाँ पर आपका ठेला भी बन चुके तैयार हो चुका है और आपको बेक आना है और बेक आने के बाद क्या करना है कि यहाँ पर आपका ठेला भी जाते हुए दिखाई पड़ रहा है इजली से और ये आपका जो ठेला था यहाँ पे आइसक्रीम दे रहा है। तो आपका ठेला जो आइसक्रीम वाला करेक्टर था वो बन के तैयार हो चुका है। बट अगर आपको प्रोफेशनल तरीके से बनाना है तो फिर से आपको लेयर के सेक्शन में जाना होगा और मीडिया के सेक्शन में जाने के बाद सिंपली से यहाँ पर जो पेड़ था, मतलब जो ट्री, जो हमने ट्री एक लेना है, ट्री ताकि चलते हुए दिखाई पड़े, तो ट्री वाले सेक्शन पे आपको यहाँ से ले लेना है। तो लेयर के सेक्शन में जाने के बाद, मीडिया के सेक्शन में जाने के बाद सिंपली से यहाँ पर ट्री वाला जो पेड़ था, मतलब ट्री था, वो हमने डाउनलोड किया था। तो डाउनलोड के सेक्शन में जाने के बाद सिंपली से यहाँ पर ये वाला जो पेड़ था वो हमने ले लिया है और लेने के बाद आपको बेक आना है और बेक आने के बाद सिंपली से इसको पेड़ पे आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद इस प्रकार से पेड़ को बड़ा कर लेना है और बड़ा करने के बाद सिंपली से अब क्या करना है, बेक आना है। बेक आने के बाद पेड़ पे क्लिक करना है और चाबी के सेक्शन पे क्लिक कर देना है और वीडियोस को एकदम से लास्ट में ले आना है। लास्ट में ले आने के बाद प्लस के आइकन पर क्लिक कर देना है और इस पेड़ को भी इस प्रकार से पीछे कर देना है। तो पेड़ जब पीछे कर देना है तो अब आपको दिखाते हूँ कि कैसे आप बन के तैयार हो पाया है। तो बेक आना है और बेक आने के बाद इस प्रकार से देखिए ये ठेला वाला इस प्रकार से जा रहा है, ये पेड़ भी इस प्रकार से इधर जा रहा है। तो बहुत अच्छा लग रहा है देखने में। अगर आपको अच्छा लगा तो भैया ज़रूर comment बताना कि आपको कैसा लगा हुआ है। तो सिंपली से बन के तैयार हो चुका है। और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को भैया सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना।